Hello guys, my name is Manish Thakur and welcome to my channel Stocks and Gains. So guys, चलिए बात कर लेते हैं कल के Market की। कल Market कहाँ जो है ट्रेड कर सकता है, कहाँ हम Market में ट्रेडिंग कर सकते हैं। कल एक्सपायरी है तो कल की Market एक्सपायरी के अकॉर्डिंग कैसी रह सकती है उस बारे में चलो हम एनालिसिस कर लेते हैं। पर उससे पहले देख लेते हैं, मैंने जो आपको प्रीवियस वीडियो में stocks बताए थे उनका रिव्यू कर लेते हैं। तो मैंने आपको stocks दिए थे माइंड ट्री, एक पहला स्टॉक था मैंने जो आपको दिया था माइंड ट्री। तो माइंड ट्री मैंने आपको बोला था कि अगर ये 1135 के ऊपर जाएगा तो हम इसको 1150 तक के टारगेट से लेके 1170 तक के टारगेट के लिए जो है ट्रेड करेंगे अगर ये 1135 के ऊपर जाता है। तो ये इसने अपना जैसे ही ये इस पोजीशन से इस पॉइंट से ऊपर गया तो हमें ये टारगेट जो है वह ये देखने को मिला 1150, 1150 का टारगेट हमें देखने को मिला माइंड ट्री में। तो माइंड ट्री ने काफ़ी अच्छा जो है अपसाइड जो है मूव दिया और हमें जो है अच्छा खासा जो है रिटर्न मिला माइंड ट्री में। तो चलिए बात कर लेते हैं दूसरे स्टॉक की। जो दूसरा स्टॉक था वो था कैडिला। कैडिला नॉन एग्जीक्यूटिव रहा। कैडिला एक्चुअली आज Market गैप अप ओपन हुआ तो बहुत सारे स्टॉक जो है गैप अप ओपन हुए, जिसके कारण जो है वो नॉन एग्जीक्यूट हो गए, तो वो ट्रेड काफ़ी नॉन एग्जीक्यूटेड रहे। तो उसमें से कैडिला एक है। तो कैडिला जो भी नॉन एग्जीक्यूटिव हमने इसमें बिल्कुल भी ट्रेड नहीं लिया। और अगर आप बात करें रिलायंस की, रिलायंस भी गैप अप ओपन हुआ। गैप अप होने होने के बाद मैंने आपको बता बताया था कि आप Price Action Trading की हेल्प से ट्रेड कीजिएगा। तो गैप अप ओपन होने के बाद इसने 2190 के आसपास जो है अपना हाई लगाया, तो और वहाँ से जो है फिर एक फॉल दिया नीचे की तरफ। अगर आपको आपने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी होगी तो मैंने आपको बताया था कि इस पोजीशन पे, इस लेवल पे जो है Market जो रिलायंस अगर गिरता है तो वो फॉल देगा। तो डेफिनेटली उसी लेवल से जो है रिलायंस ने फॉल दिया। अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो आपको डेफिनेटली जो है अच्छा खासा जो है रिटर्न मिला होगा, अच्छा खासा आपने वहाँ पे सीखा होगा। प्रीवियस वीडियो में आपको मैंने बताया था। तो चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्टॉक की। नेक्स्ट स्टॉक जो था हमारा वो था जील। जील हमारा जो नेक्स्ट स्टॉक था, तो जील मैंने आपको one four five, one forty five के ऊपर आपको बाय करने को बोला था और 147 का टारगेट, टारगेट दिया था मैंने आपको। तो बेशक इसने अपना 145 के ऊपर गया और 147 का इसने अपना टारगेट अचीव किया। तो डेफिनेटली जो है जील में भी अच्छा खासा जो है 2 पॉइंट का प्रॉफिट देखने को मिला, क्योंकि Market आज गैप ओपन हुआ था बहुत, तो उस वजह से हमें ज़्यादा बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। तो जो भी हमने हमारे जो stocks थे जो मैंने उस लेवल पे दिए थे, उन्होंने उस लेवल के ऊपर जो है हमें 2 से 3 या आ, कई stocks में काफ़ी अच्छा जो है हमें प्रॉफिट देखने को मिला। तो चलिए बात कर लेते हैं कल की Market की। कल Market कहाँ ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए nifty फिफ्टी, nifty फिफ्टी का चार्ट यहाँ पे मैंने ओपन किया है आपके सामने। तो यहाँ पे देखिए nifty फिफ्टी ने पिछले प्रीवियस डे को जो था एक ग्रीन कैंडल बनाई थी, फिर आज एक रेड कैंडल बनाई है। तो यहाँ पे अब बात करें nifty की, nifty कहाँ जा सकता है। तो पहले तो nifty के लिए ये सपोर्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 11,200 का सपोर्ट nifty के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये सपोर्ट जो है nifty के लिए तोड़ना बहुत ही मुश्किल है। अगर ये सपोर्ट के ऊपर nifty जो है क्लोजिंग देता है, इस सपोर्ट के अगर nifty जो है क्लोजिंग देता है तो डेफिनेटली एक बाइंग साइड जो है अपॉर्चुनिटी बनेगी nifty के लिए, जो इसको 11,500 के टारगेट तक जो ले जा सकती है। बट ये सपोर्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे देखिए इस सपोर्ट पे ही यहाँ से हमें सेलिंग मिली थी, यहाँ तो यहाँ से रिजेक्शन हमें मिली थी। तो डेफिनेटली अगर nifty eleven two eleven thousand two hundred के करीब पहुँचेगा तो हमें एक रिजेक्शन देखने को मिलेगी nifty में दोबारा। अगर लेकिन अगर इस सपोर्ट के ऊपर अगर ब्रीच कर लेता है और क्लोजिंग दे देता है तो हम जो है इसमें बाइंग साइड लेके चल सकते हैं nifty को। अगर 15 मिनट्स की चार्ट पे हम देखें, 15 मिनट्स की चार्ट पे अगर आप आ जाएँ तो यहाँ पे देखिए nifty, यहाँ पे इसने आज देखिए गैप अप ओपन किया nifty ने, फिर 11,200 के करीब इसने अपना हाई लगाया, दो हज़ार ग्यारह हज़ार दो सौ तीस के करीब, और वहाँ से फिर इसने फॉल दिया, जो अपना ये गैप था ये कवर किया nifty ने, और इस पॉइंट के ऊपर जो है nifty फिर से रिट्रेस हुआ, जंप अपसाइड जंप दिया, फिर वापस से नीचे आया, फिर अब साइडवेज मार्केट में घूमता रहा सेकंड हाफ में। तो चलिए अगर हम देखें तो कौन से पॉइंट पे हम इसको सेलिंग कर सकते हैं। अगर nifty कल के लिए 11,090 के नीचे अगर आता है, 11,090 के नीचे अगर nifty आएगा इस वाले लेवल पे, यहाँ से 11,090 के अगर नीचे nifty आता है तो हम इसमें सेलिंग करेंगे कौन से पॉइंट के लिए, 11,060 से लेके 11,000 के टारगेट तक के लिए जो है हम इसमें कल सेलिंग, इस टारगेट तक के लिए जो है हम nifty में सेलिंग कर सकते हैं। अगर ये 11,090 के नीचे आता है तो हमें 11,060 से लेके 11,000 तक का टारगेट जो है डेफिनेटली nifty में दिखाई देगा कल के लिए। अगर nifty गैप डाउन ओपन होता है तो आप Price Action Trading की हेल्प से ट्रेड कीजिएगा, और जैसे ही गैप डाउन ओपन होने के बाद nifty अगर नीचे की तरफ जाता है तो आप जो है डेफिनेटली उसको सेल कीजिए, क्योंकि अगर यहाँ पे इस पॉइंट के अगर नीचे ओपन हुआ, यहाँ से इसके नीचे अगर यहाँ पे सपोज के लिए यहाँ पे ओपन हुआ तो डेफिनेटली मैं तो सेलिंग लेके चलूँगा यहाँ से, और आप सेलिंग लेके चलिए क्योंकि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर काफ़ी होगा, क्योंकि बायर जो है वो अपनी पोजीशन छोड़ चुके होंगे और सेलिंग काफ़ी होगी। तो डेफिनेटली जो है अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो आप सेलिंग लेके चलिएगा nifty फिफ्टी में। और अगर हम बाइंग साइड बात करें तो बाइंग साइड nifty को सबसे पहले अपना ये जो लेवल है यहाँ पे 11,150 के ऊपर अगर जाएगा तो हम बाइंग साइड देखेंगे कौन से लेवल के लिए, 11,200 से लेके 11,250 तक के लेवल के लिए जो है हम nifty में देखेंगे। अगर ये 11,150 के ऊपर जाता है तो हम इसमें 11,200 से लेके eleven thousand, eleven thousand two hundred fifty तक के टारगेट के लिए जो है ट्रेड कर सकते हैं कल के लिए। तो चलिए बात कर लेते हैं कल की आ, मार्केट में Bank nifty क्या परफॉर्म कर सकता है। तो चलिए Bank nifty देखते हैं। अगर Bank nifty की हम बात करें तो Bank nifty बिल्कुल सेम पैटर्न बनाया आज इसने nifty की तरह, गैप ओपन हुआ, थोड़ा सा ऊपर गया, फिर उसके बाद और रेस्ट ऑफ द डे जो है ये क्या किया इसने, रेंज बाउंड रहा। तो चलिए बात कर लेते हैं कल की। कल कल अगर देखा जाए, अगर Bank nifty जो है इक्कीस हज़ार चार सौ इस वाले लेवल के अगर नीचे निकलता है, मैंने आपको आज भी बताया था अगर इक्कीस हज़ार चार सौ के नीचे निकलेगा तो हम इसमें सेलिंग करेंगे, पर इक्कीस हज़ार चार सौ के नीचे अगर आया, ये आया नहीं, पर अगर कल इक्कीस हज़ार चार सौ के नीचे अगर Bank nifty आता है तो हम इसमें इक्कीस हज़ार दो सौ से लेके इक्कीस हज़ार तक के टारगेट के लिए जो है कल ट्रेड करेंगे Bank nifty में, अगर ये इक्कीस हज़ार चार सौ के नीचे आता है, क्योंकि इसको जो नेक्स्ट सपोर्ट बनती है वो यहाँ पे इक्कीस हज़ार के करीब बनती है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट। तो हम यहाँ तक का टारगेट जो है Bank nifty में लेके चल सकते हैं अगर ये इक्कीस हज़ार चार सौ के नीचे निकलता है, क्योंकि ये वाली जो सपोर्ट है अगर एक बार टूट गई यहाँ पे यहाँ पे तो डेफिनेटली जो है अच्छा खासा जो है हमें फॉल मिलेगा, जो यहाँ पे इसको यहाँ तक इसको ले जाएगा ट्वेंटी वन थाउजेंड के लेवल तक के लिए। और अगर बात करें हम बाइंग साइड, अगर बाइंग साइड ये अपना इक्कीस हज़ार सिक्स यहाँ पे ये वाली जो सपोर्ट है twenty one thousand six hundred seventy five की अगर सपोर्ट जो है रीच करता है तो हम इसमें ट्वेंटी वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड से लेके ट्वेंटी टू थाउजेंड तक का टारगेट जो है कल के लिए देख सकते हैं, अगर ये twenty one thousand six hundred seventy five की सपोर्ट जो है बीच करता है, क्योंकि यहाँ पे अगर ये सब इस सपोर्ट के अगर ऊपर निकलेगा तो इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट बनती है वो यहाँ पे बनती है ट्वेंटी टू थाउजेंड के करीब, तो यहाँ तक का जो है इसमें टारगेट देखने को मिल सकता है अगर ये ऊपर की तरफ गया। तो चलिए बात कर लेते हैं कल के stocks की। कल हम कौन-कौन से stocks में ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो जो सबसे पहला हमारा जो stocks है वो है, सबसे पहला जो स्टॉक है वो है हिंदाल्को। अगर आपने आज देखा होगा तो nifty मेटल सेक्टर में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया nifty मेटल सेक्टर ने, आज काफ़ी अच्छा बुलिश मूव दिया nifty मेटल सेक्टर ने। तो जितने भी मेटल stocks है आज काफ़ी शाइन किए, तो उसमें से एक हिंदाल्को है। हिंदाल्को अगर देखा जाए, हिंदाल्को यहाँ पे ओपन हुआ और इस बिल्कुल सीधा ऊपर की तरफ काफ़ी बुलिश मूव हिंदाल्को ने दिया है। अगर कल के लिए अगर हम देखा जाए तो अगर हिंदाल्को अपना 175, ये जो इसका लेवल है यहाँ पे 175 का सॉरी वन हाँ 175 के ऊपर अगर निकलता है, 175 के ऊपर ही अगर रहता है तो हम इसमें 190 तक का जो है टारगेट हिंदाल्को में दे सकते हैं कल के लिए। अगर हिंदाल्को जो है 175 के ऊपर जाता है तो 190 तक का जो है टारगेट हिंदाल्को में देखा जा सकता है कल के लिए। क्योंकि यहाँ पे देखिए, अगर हम मैं आपको इसको वन डे फ्रेम में दिखाऊं तो यहाँ पे देखिए, क्योंकि इसका जो नेक्स्ट यहाँ पे ये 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 वाली जो सपोर्ट बन रही है 175 के ऊपर, 175 के अगर ऊपर निकलेगा तो नेक्स्ट जो इसकी सपोर्ट बनेगी वो यहाँ पे बनेगी, जो इसको 200 के लेवल तक भी ले जा सकती है अगर ये 180 का टारगेट एक बार तोड़ दे। लेकिन अगर 175 के ऊपर जाता है तो डेफिनेटली आप जो है अलर्ट रहिएगा बाइंग करने के लिए, जो इसको 190 तक से लेके 200 के टारगेट तक के लिए भी ले जा सकता है। और अगर सेलिंग साइड अगर हम देखा जाए, सेलिंग साइड अगर हम देखें तो वापस से 50 मिनट्स की फ्रेम पे आ जाते हैं। सेलिंग साइड अगर आप देखा जाए तो यहाँ पे अगर ये 173 इस वाले लेवल के यहाँ पे काफ़ी अच्छी सपोर्ट है, तो इस वाले लेवल के अगर नीचे निकलता है, 173 के अगर नीचे निकलता है, तो हम इसमें 168 तक का जो है टारगेट देख सकते हैं कल के लिए, अगर ये 173 के नीचे निकलता है। क्योंकि नेक्स्ट जो सपोर्ट बनती है वो इस लेवल पे बनती है, तो यहाँ पे थोड़ा होल्ड करेगा, तो 168 तक का टारगेट हम लेके चल सकते हैं। अगर ये 173 के नीचे निकला तो हमें 168 का टारगेट टारगेट जो है डेफिनेटली जो है हिंदाल्को में दिखाई देगा कल के लिए। तो चलिए बात कर लेते हैं अगले स्टॉक की। जो नेक्स्ट स्टॉक है हमारा वो है, जो नेक्स्ट स्टॉक है हमारा वो है सन टीवी। अगर सन अगर आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़े हैं तो अगर तो आपको वहाँ पे आपने देखा होगा मैंने आपको सन टीवी की एक कॉल दी थी और उस कॉल ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। लगभग हमें उसी एक लॉट में आठ हज़ार से ज़्यादा का फ़ायदा हुआ। तो डेफिनेटली जो है सन टीवी हमारा कल का स्टॉक रहेगा। कल अगर सन टीवी को हम देखें तो सन टीवी अगर 393 ये जो लेवल है इसका यहाँ पे काफ़ी अच्छा होल्ड कर रहा है सन टीवी, एक दो तीन इस लेवल पे काफ़ी अच्छा होल्ड कर रहा है। तो 393 इसके नीचे अगर सन टीवी निकलता है तो हम इसमें 388 से लेके 380 तक के टारगेट के लिए जो है कल में कल ट्रेड कर सकते हैं। अगर ये 393 के नीचे निकला तो हम इसमें 388 से लेके 380 तक के टारगेट के लिए जो है कल ट्रेड कर सकते हैं। क्योंकि नेक्स्ट जो सपोर्ट बनता है यहाँ पे देखिए, अगर इस पॉइंट के अगर नीचे निकलेगा, क्योंकि इसका जो यहाँ पे सपोर्ट है इस सपोर्ट के अगर नीचे निकलेगा तो नेक्स्ट सपोर्ट जो बनता है इसका वो बनता है यहाँ पे इस पोजीशन पे, यहाँ पे ये, यहाँ पे, यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे और यहाँ पे, तो यहाँ पे सपोर्ट बनता है। अगर ये भी टूटा तो डेफिनेटली जो है नेक्स्ट सपोर्ट इसका 380 के करीब बनता है, जो इसको यहाँ से यहाँ, अगर यहाँ से निकला तो डेफिनेटली जो है ये टारगेट जो है अचीव करेगा सन टीवी। अगर कल 393 के नीचे निकलता है या ओपन होता है तो डेफिनेटली आप सेलिंग कीजिएगा। गैप डाउन भी ओपन होता है तो Price Action Trading के हेल्प से आप सेलिंग कीजिएगा, आपको अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिलेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं इसकी बाइंग साइड। अगर बाइंग साइड हम बात करें तो सन टीवी अगर कल 398 यहाँ पे इस सपोर्ट के अगर ऊपर, इस सपोर्ट के अगर ऊपर जाता है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी अच्छी सपोर्ट है, एक यहाँ पे होल्ड किया है इसने, यहाँ पे, यहाँ पे आज यहीं से है जो है इसने रिट्रेस और जंप किया है, तो 398 का जो सब इसका लेवल है, रेजिस्टेंस लेवल है, इसके अगर ऊपर निकलता है तो हमें 402 से लेके 410 तक का जो है सन टीवी में टारगेट देखने को मिल सकता है कल के लिए। अगर ये 398 के नीचे, 398 से ऊपर निकलता है तो हमें 402 से लेके 410 का टारगेट जो है सन टीवी में आराम से देखने को मिल सकता है कल के लिए। तो जो भी लेवल्स रहेंगे आप प्लीज़ उनको कंसीडर कीजिएगा, उन लेवल्स को ध्यान से, उन लेवल्स को देख के जो है ट्रेड कीजिएगा, डेफिनेटली आपको जो है अच्छा खासा फ़ायदा होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं हमारे लास्ट स्टॉक की। लास्ट स्टॉक है हमारा।
तो जो लास्ट स्टॉक है हमारा वो है इन्फोसिस। इन्फी हमारा लास्ट स्टॉक है। अगर इन्फोसिस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए ये ओपन हुआ यहाँ पे और ओपन होते ही इसने अच्छा खासा फॉल दिया और यहाँ से प्लेस किया, तो इस वाले लेवल पे काफ़ी अच्छा होल्ड है इन्फोसिस का। इसी लेवल पे ये वापस ऊपर गया था, इसी लेवल से ये ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। तो अगर कल इन्फोसिस इस वाले लेवल को तोड़ता है, यहाँ से इस वाले लेवल्स को अगर तोड़ता है, 940 के लेवल को अगर तोड़ता है, 940 से अगर नीचे आता है तो हम इसमें सेलिंग करेंगे। कौन से पॉइंट के लिए? 920 से लेके 900 तक के टारगेट के लिए जो है हम इन्फोसिस में कल सेलिंग करेंगे। अगर ये 940 का सपोर्ट अपना तोड़ता है तो हम इसमें 900 तक के लेवल के लिए जो है ट्रेड करेंगे, क्योंकि 900 तक के लेवल का 900 तक का जो है लेवल इसमें देखा जा सकता है इन्फोसिस में। क्योंकि यहाँ पे देखिए अगर ये सपोर्ट टूटा तो डेफिनेटली जो है नेक्स्ट जो सपोर्ट है वो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे दिख रहा है नाइन नाइन हंड्रेड के करीब, लेकिन उससे पहले इस सपोर्ट पे यहाँ पे इस सपोर्ट पे हॉल्ट कर सकता है। हॉल्ट क्या, हाँ हॉल्ट कर सकता है। अगर इस सपोर्ट के नीचे निक, जैसे निकलेगा तो डेफिनेटली जो है नेक्स्ट सपोर्ट यहाँ पे मिलेगा, थोड़ा बहुत हॉल्ट यहाँ पे कर सकता है, लेकिन जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो है इसका 900 के लेवल पे। तो डेफिनेटली जब इसके नीचे निकलेगा तो 900 का लेवल आप लेके चलिए nifty इन्फोसिस में, और लेवल्स को ज़रूर कंसीडर कीजिएगा। अगर हम इसको बाइंग साइड देखें, अगर बाइंग साइड अगर हम बात करें तो बाइंग साइड अगर इन्फोसिस जो है 960 का लेवल अगर रीच करता है, 960 का लेवल, मैं लेवल इसका थोड़ा ऊपर लेके चल रहा हूँ, अगर ये अपना 960 का लेवल, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी अच्छा होल्ड दिख रहा है इस लेवल पे, 1 2 3 4 5, अगर 960 के ऊपर अगर निकला तो डेफिनेटली जो है हमें अच्छा खासा जो है बाइंग इसमें देखने को मिलेगा। कौन से लेवल के लिए? 990 से लेके 1000 तक के लेवल के लिए जो है हम हमें टारगेट दिखाई दे रहा है। अगर इन्फोसिस जो है 960 के ऊपर निकला तो हमें 1000 तक का टारगेट जो है इन्फोसिस में कल देखने को मिल सकता है, अगर ये इसके ऊपर निकला तो। तो जो भी आपको मैं stocks बताए हैं, जो भी आपको मैंने nifty और Bank nifty का एनालिसिस किया है, आप प्लीज़ उन लेवल्स को कंसीडर कीजिएगा। अगर मार्केट गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है तो Price Action Trading की हेल्प से ट्रेड कीजिए, आपको डेफिनेटली जो है अच्छा खासा फ़ायदा होगा। लेकिन अगर nifty जो है गैप डाउन ओपन होता है और साथ में गिरना शुरू करता है तो आप डेफिनेटली जो है nifty में कल सेलिंग कीजिएगा। और अगर आपको मेरी videos पसंद आ रही हैं तो पसंद अगर तो लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप मेरे साथ मेरे TELEGRAM चैनल पर जुड़ना चाहते हैं तो लिंक लिंक में मैंने उसका तो उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके जो है क्लिक करके मेरे TELEGRAM चैनल के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर और या तो फिर आप टेलीग्राम पे जो जाके जो है सर्च कर सकते हैं Stocks&Gains, वहाँ पे आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। आप वहाँ पे जाके जो है मेरे साथ जुड़ सकते हैं। मैं लाइव मार्केट आवर्स में वहाँ पे अपने व्यूज़ और आइडिया शेयर करता रहता हूँ, जो आपको डेफिनेटली जो है अच्छा खासा जो है प्रॉफिट देंगे। तो चलिए इसी के साथ आज की वीडियो ख़त्म करते हैं और वीडियो को लाइक करना भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।